मोबाइल फ़ोन, ये छोटा सा छः इंच का कांच का टुकड़ा दिखने में तो है एकदम सामान्य। जन्म हुआ तब तो बटन वाला था। धीरे धीरे बहुत कुछ खाते खाते अब ये इतना पावरफुल होता जा रहा है कि पूछो मत। इससे भी कद में बड़े बड़े कितने इंस्ट्रूमेंट को अपनी ताकत से मार कर खा गया। पहले लैंडलाइन फ़ोन, फिर म्यूजिक प्लेयर को खा गया, फिर कैसेट प्लेयर को खा गया, उसके बाद सारी सीडी, डीवीडी और ब्लू रे डिस्क को जलेबी की तरह खाया। तो सीडी प्लेयर बेचारा अब क्या करता, वो तो घर के कोने में पड़े पड़े ही मर गया। फिर पुराने कैमरे को इसने खाया, फिर टीवी को मुंबई के हलवे की तरह खाकर खुद टीवी बन गया। ये सब तो चलो समझे कि छोटे छोटे अस्त्र शस्त्र थे। जब से इसको इंटरनेट नाम का अस्त्र मिला, समझो इसे ब्रह्मास्त्र मिल गया। ये अब किसी के भी रुके रुकने वाला नहीं। आगे आगे देखिए ये एटीएम और बैंक तक को भी खा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये एटीएम मशीन को खा जाएगा, यानी एक दिन एटीएम मशीन की भी जरूरत नहीं रहेगी। कैसे, तो यही आज इस वीडियो में देखेंगे। और हमें आप जैसे व्यूअर्स की ज़रूरत है, इसलिए आओ आओ ठाकुर, रामगढ़ जैसे यूट्यूब गढ़ का ये MetamimitraI आपका स्वागत करता है। टाटा टाटा टा। यहाँ सीबीडीसी का क्रिप्टो के साथ और पाई के साथ निस्वार्थ भाव से तुलना करने का और इस तरह इसका ज्ञान या कहो समझ बढ़ाने का ही प्रयत्न रहेगा। इन तीनों में कौन अच्छा है या बेहतर उपयोगी है वो तो भविष्य के गर्भ में छिपा है, जिसका पता उसका उचित समय आने पर ही लग सकता है। हो सकता है तीनों एक दूसरे के साथ कदम मिलाकर आगे बढ़ें और इस संसार में इकोसिस्टम में यानी अपने चहीते बाजारों में पेमेंट का विकल्प बने और सभी भारतीयों की मुस्कान बने। अभी भारत सरकार का सीबीडीसी पायलट प्रोजेक्ट शुरू हुआ। पायलट यानी पहले कुछ समय तक लिमिटेड एरिया में इसका उपयोग करके देखा जाए और फिर प्रोजेक्ट को बड़े पैमाने पर पब्लिक में धीरे-धीरे उसका उपयोग बढ़ाया जाए। तो इस ई रूपी नाम की CBDC central bank digital currency क्या है और हम जो अभी पेटीएम या गूगल से पेमेंट करते हैं, इन दोनों में क्या फ़र्क है ये जानते हैं। दुकान में या मॉल में लोगों को चीज़ वस्तुएं की खरीदारी के बाद मोबाइल से कोड स्कैन करके पेमेंट करते हुए देखा ही होगा। आप भी अभी जो गूगल पे, फ़ोन पे, अमेज़ॉन पे जो भी वॉलेट उपयोग में लेते हैं वो आपके बैंक अकाउंट से जुड़ा होता है। पहले हम क्या करते थे, बैंक से या एटीएम से पैसे निकाल कर अपने बटुए में रखते थे। ठीक वैसे ही मोबाइल के कुछ डिजिटल वॉलेट में पैसे आप डिजिटल मनी के रूप में ट्रांसफ़र करके रख सकते हैं। कुछ लोग पेमेंट के लिए मोबाइल में सीधे अपने अपने बैंक की ऐप का उपयोग भी करते हैं। S B I YONO, I C I C I, H D F C, Yes bank जैसी बैंकों की खुद की मोबाइल एप्लीकेशन से भी पेमेंट किया जाता है। कहने की बात यह है कि एक इंसान दूसरे इंसान को मोबाइल से पैसे भेजता है, पेमेंट करता है, तो दोनों की बैंक और रिजर्व बैंक इस लेन देन में बीच में होती है। भारत में बरसों से कैश या चेक से ही पेमेंट का भुगतान होता था। पिछले दशकों में सामान्य आदमी की सुविधा के लिए असंख्य भुगतान प्रणालियों का उदय हुआ है। इस इमेज से पता चलता है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने 80 के दशक के मध्य से बैंकिंग प्रणाली में प्रौद्योगिकी आधारित समाधान लाने के लिए कई पहल की है। यानी इस चार्ट में टेक्नोलॉजी बेस्ड सॉल्यूशन जो बैंकिंग सिस्टम में समय-समय पर लाया गया, ये उस विकास की टाइमलाइन दिखती है। अभी I M P S, N E F T, R T G S से डिजिटल मनी की पेमेंट तो होती ही है, पर इस तरीकों से 25 लाख रुपए से ज़्यादा ऑनलाइन ट्रांसफ़र करने हो तो प्रोसेस कॉम्प्लेक्स लगती है।
अब 2022 में सीबीडीसी लॉन्च की गई है, जिससे बड़े बिजनेस को इसका फ़ायदा है कि रियल टाइम में बड़ी अमाउंट ट्रांसफ़र हो सकती है। एक और पॉइंट अच्छा है कि सीबीडीसी में कोई बैंक बीच में नहीं रहेगी, यानी एक इंसान दूसरे इंसान को डिजिटल रूपी का पेमेंट करेगा तो सीधा एक दूसरे के वॉलेट में जाएगा। ये वॉलेट डायरेक्ट आरबीआई से जुड़ा रहेगा, इसलिए इसमें लोग बैंक अकाउंट के बिना भी डिजिटल रूपी के स्वरूपों में पैसे की लेन देन के ट्रांजैक्शन या कहो पेमेंट कर सकेंगे। सीबीडीसी और डिजिटल मनी दोनों एक तरह का रुपया ही है और इसकी कीमत बिल्कुल कैश रुपये जितनी ही है, न ज़्यादा ना कम। एक दूसरी बात भी जानते हैं, मान लो आपके पास सौ रुपये का नोट है। अब ये नोट समय समय पर अलग अलग लोगों के पास घूमेगा, पर इसकी पूरी यात्रा में ये कहाँ से कहाँ गया, यानी अब तक उसके कितने मालिक रह चुके थे, उसका रिकॉर्ड नहीं होता। एक बार नोट जारी कर दी, फिर वो कहाँ जाती है उस पर सरकार की या आरबीआई की नज़र नहीं रहती और उस पर कंट्रोल नहीं रहता। यानी उसका उपयोग हॉस्पिटल बनाने जैसे अच्छे कामों में होता है या गैर कानूनी हथियार या ड्रग्स जैसे दूषण फैलाने में होता है, इसका पता चल नहीं सकता। पर सीबीडीसी ऐसा रुपया है जिसको सीरियल नंबर दिए जाएंगे और हर एक नंबर का मालिक कौन है उसका रिकॉर्ड हमेशा आरबीआई के पास रहेगा। इससे ब्लैक मनी यानी दो नंबर के पैसे, भ्रष्टाचार, करप्शन और टेरर फंडिंग भी कंट्रोल में आ सकता है। और भी कई सारे फ़ायदे जो सरकार को होंगे वो समय समय पर देखने को मिल सकते हैं और प्रजा को भी इससे प्रत्यक्ष या परोक्ष लाभ होगा ज़रूर। पर इस पर सिर्फ ब्याज न मिलने जितनी मामूली वजह से अगर आप यूपीआई के बदले सीबीडीसी का उपयोग न करें, उससे अच्छा है कि इस सीबीडीसी का स्वागत करके धीरे धीरे उपयोग शुरू करें। कम से कम देश को नुकसान होने से बचाएं ताकि आने वाली पीढ़ी के लिए एक उज्जवल भविष्य का निर्माण हो सके। रिटेल सीबीडीसी का उपयोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आम इंसान कैसे कर सकता है वो आने वाले वीडियो में जानेंगे। अब जानते हैं आप सबका चहीता सवाल, सीबीडीसी, क्रिप्टो और पाई, ये तीनों में क्या फ़र्क है, इन तीनों में क्या अंतर है और कैसे एक दूसरे से अलग अलग हैं। सीबीडीसी को जानने के लिए जाएंगे भारत सरकार की रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां इस कंसेप्ट नोट और सीबीडीसी पर क्लिक करेंगे तो पूरा इसका निबंध पढ़ने को मिलेगा, जो शांति से बाद में पढ़ सकते हैं। अभी कुछ काम के पॉइंट की तुलना करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है कंट्रोल। सीबीडीसी पर आरबीआई का नियंत्रण रहेगा। आपके पास सीबीडीसी है तो उसकी कीमत अदा करने की जिम्मेदारी आरबीआई लेता है। उसी प्रकार डिजिटल मनी जो भी यूपीआई से, मोबाइल से या कंप्यूटर से ऑनलाइन बैंकिंग करते हैं वो भी आरबीआई के कंट्रोल में है। पर क्रिप्टो करेंसी जो है उस पर किसी का नियंत्रण नहीं है, वो बेलगाम है। पाई जो है उस पर भी अभी एक लेयर पर नियंत्रण या ऑब्जर्वेशन होता है, जिसे फ्रॉड करने वालों के अकाउंट फ्रीज करने की सज़ा मिलती है, ऐसा देखा है। आगे है सरकार या आरबीआई एकदम से कैश बंद करके सब पैसे डिजिटल नहीं बनाएंगी, पर शुरुआत में कुछ हिस्सा जैसे कहो एक दो परसेंट से लेकर दस या बीस परसेंट कैश को सीबीडीसी के स्वरूप में लोगों को उपयोग करने हेतु लॉन्च करेंगी। बाकी अस्सी परसेंट कैश ही रहेंगे। उसी तरह डिजिटल मनी में भी है, पर क्रिप्टो तो hundred percent virtual digital asset ही रहेंगे।
और पाई भी पूरे के पूरे डिजिटल स्वरूप में ही रहेंगे। क्रिप्टो और पाई को कभी छू नहीं सकेंगे, वो एक नंबर की तरह वॉलेट में दिखाई देंगे। सीबीडीसी करेंसी को कैश में कन्वर्ट किया जा सकेगा, जिस तरह अभी यूपीआई से कोड स्कैन करके पेमेंट मिलता है, उसको एटीएम या बैंक से रुपये के नोट के स्वरूप में प्राप्त कर सकते हैं। क्रिप्टो को कैश में कन्वर्ट करने के लिए क्रिप्टो एक्सचेंज ऐप का उपयोग होता है। पाई जब किसी एक्सचेंज पर लिस्ट होता है तो भविष्य में उसको भी दूसरे किसी क्रिप्टो की तरह कैश में कन्वर्ट कर सकेंगे। अब देखते हैं टेक्नोलॉजी। सीबीडीसी जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी डीएलटी पर काम करता है, यानी अलग अलग लोकेशन पर रखे हुए सर्वर अपने नीति नियमों से दो वॉलेट के बीच हो रहे सीबीडीसी के ट्रांजैक्शन को वैलिडेट करके अनुमति देंगे और सभी सर्वर के डेटाबेस में लेजर में ये ट्रांजैक्शन अपडेट रहेंगे। साथ ही दोनों इंसानों के वॉलेट को भी उनके उनके सीबीडीसी के नए बैलेंस से अपडेट करेंगे। उदाहरण के तौर पर एक यूज़र अपने वॉलेट में से 50 सीबीडीसी दूसरे यूज़र को देता है तो सभी सर्वर में और दोनों के वॉलेट में इसकी एंट्री हो जाएगी, जिस तरह बैंक की पासबुक में होता है। अगर आप गूगल पे से किसी को बीस रुपये का पेमेंट करते हैं तो आपके बैंक अकाउंट में उसका ट्रांजैक्शन दर्ज हो जाता है, ठीक उसी तरह। पर आपके बैंक का सर्वर सिर्फ एक ही रहता है। अगर वो सर्वर बंद है तो समझो सभी ब्रांच में काम बंद रहता है। हमने देखा है कि कई बैंकों में सर्वर बंद है, कह के आराम से लोग चाय नाश्ता करते हैं। पर सीबीडीसी के केस में ऐसा नहीं होगा, वो 24 घंटे चालू रहता है, क्योंकि एक से ज़्यादा सर्वर होते हैं और कोई एक सर्वर बंद होता है तो भी पेमेंट का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, क्योंकि बाकी के सर्वर चालू रहते हैं। क्रिप्टो में और पाई में डिसेंट्रलाइज्ड सर्वर रहते हैं, जिस पर किसी सरकार का या आरबीआई का नियंत्रण नहीं होता। कोई भी इंसान उस क्रिप्टो की या पाई की ब्लॉकचेन में अपना कंप्यूटर नोड बनाकर सेट कर सकता है। आगे देखते हैं, भारत सरकार की जो सीबीडीसी करेंसी है वो ब्लॉकचेन का इस्तेमाल करती है, यानी लेन देन के ट्रांजैक्शन डेटा स्टोर करने के लिए जो डेटाबेस है वो ब्लॉकचेन है और एक से ज़्यादा सर्वर पर रहता है। यहाँ लिखा है ब्लॉकचेन और अन्य तकनीकों का उपयोग करके सीबीडीसी की शुरुआत से प्राप्त किए जाने वाले व्यापक उद्देश्यों को भी बजट में निर्धारित किया गया था। तो एक तरह से देखा जाए तो भारत सरकार की ये सीबीडीसी का डेटा ब्लॉकचेन पर स्टोर होगा, परंतु फर्क इतना है कि आरबीआई के नियंत्रण में है और देश के नीति नियमों या कानूनी रूप से सुरक्षित है। किसी के साथ फ्रॉड या चीटिंग होता है तो उस देश की बैंक में कंप्लेन हो सकती है, पर क्रिप्टो के ब्लॉकचेन में ऐसा नहीं है। पाई में भी अभी एक लेयर पर कंट्रोल है और हमने देखा है कि पनिशमेंट भी मिलती है, जो अच्छी बात है। ये तीनों ब्लॉकचेन पर होने से भविष्य में आपस में स्वैप करने की या ट्रांसफर करने की सुविधा उपलब्ध हो सकती है। हाँ, ये मजा आया है ना। बिटकॉइन, इथेरियम जैसे क्रिप्टो को सीबीडीसी में कन्वर्ट करते हैं तो होने वाले प्रॉफिट पर थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा ही लगेगा। पाई को भी भविष्य में सीबीडीसी में कन्वर्ट करते हैं तो होने वाले प्रॉफिट पर भी उतना ही थर्टी परसेंट टैक्स लग सकता है। आप सोच रहे होंगे पाई में तो हमने कुछ इन्वेस्ट किया ही नहीं है, पर ओपन मेननेट आने पर एक्सचेंज पर बेचेंगे तो जो भी करेंसी प्राप्त होगी वो हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट ही खा जाएगा ना, क्योंकि पाई या कोई भी क्रिप्टो कॉइन को वर्चुअल डिजिट एसेट यानी आपकी डिजिटल संपत्ति कहा जाता है। माना कि खरीदा नहीं है पर बेचा तो है। फिर भी अगर इसको इसी तरह समझने में हम कोई भूल कर रहे हैं तो कृपया आपके विचार कमेंट करके बताएं जरूर।
ताकि सच्ची जानकारी से लोग अपडेट रहें। आगे कुछ जानते हैं कि सीबीडीसी और डिजिटल मनी कितना बनाना है, वो आरबीआई तय करती है, जो कि अनलिमिटेड यानी उसकी कोई सीमा नहीं होती, पर क्रिप्टो बनाने की संख्या की एक लिमिट होती है, उससे ज़्यादा क्रिप्टो कॉइन नहीं बन सकते। पाई की भी एक लिमिट है, जैसे आप जानते हैं हंड्रेड बिलियन पाई ही बनेंगे। तो इस तरह क्रिप्टो और पाई की सप्लाई लिमिटेड होगी। और हाँ, क्रिप्टो को माइनिंग करके बनाया जाता है, पाई को भी फ्री में मोबाइल में बना सकते हैं, पर सीबीडीसी को कहीं भी नहीं बना सकते। क्रिप्टो, पाई और डिजिटल मनी से लेन देन करने के लिए इंटरनेट चाहिए, पर सीबीडीसी को बिना इंटरनेट के भी लेन देन कर सकें ऐसी टेक्नोलॉजी भी भारत में आ सकती है। सीबीडीसी को रखने के लिए अपने बैंक की मोबाइल ऐप में सुविधा होगी कि कैसे होगा, ये तो रिटेल सीबीडीसी आने पर पता लगेगा। पर डिजिटल मनी को अभी हम अपने अपने बैंक की मोबाइल ऐप में या पेटीएम जैसी ऐप में रखते हैं। क्रिप्टो को और पाई को सिर्फ पर्सनल डिजिटल वॉलेट में ही रखा जाता है, जिसका पता सिर्फ रखने वाले को ही होता है। कुछ लोग एक्सचेंज पर भी खरीदे हुए क्रिप्टो रखते हैं। central bank digital currency और डिजिटल मनी गवर्नमेंट के लिए अच्छा है, पर क्रिप्टो गवर्नमेंट के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि उसका केवाईसी न होने की वजह से उसका दुरुपयोग कौन करता है वो पकड़ पाना मुश्किल है। पर पाई में केवाईसी होने के बाद ही क्रिप्टो वॉलेट में मिलते हैं, ये उसका प्लस पॉइंट है। पर पाई की अभी कोई भी कीमत नहीं है, इसलिए किसी देश की सरकार के लिए ये अच्छा है या बुरा वो तो अभी कह नहीं सकते। सीबीडीसी और डिजिटल मनी से ऑनलाइन और ऑफलाइन शॉपिंग हो सकती है। किराने की दुकान या हेयर कटिंग सैलून में भी अब गूगल पे से पेमेंट होता है, पर क्रिप्टो से इंडिया में शॉपिंग करना अलाउड नहीं है। पाई की कोई भी कीमत न होने की वजह से अभी तो पायोनियर्स ऑफलाइन एक दूसरे के साथ बार्टर सिस्टम से आपस में लेन देन करते हैं, ऐसा पाई की टीम से अलाउड किया गया है। आगे देखते हैं क्रिप्टो में डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशन यानी D app, N F T, metaverse, gaming, decentralised exchange और डेफी प्रोजेक्ट बन रहे हैं और पाई में भी ये सब फ्यूचर में बन सकता है। पर डिजिटल मनी या सीबीडीसी में अभी इसकी कोई संभावना नहीं है। पर अगर भविष्य में 40-50 साल के बाद आता है तो प्रत्येक भारतीय का अवतार मेटावर्स में होगा और तब एटीएम मशीन की जरूरत ही नहीं रहेगी, ऐसा हो सकता है। सीबीडीसी में कोई ब्याज नहीं रखा है। बैंक में या पोस्ट ऑफिस में रखे हुए डिजिटल मनी पर ब्याज मिलता है। क्रिप्टो में किसी एक्सचेंज पर स्टेकिंग से या कहो फिक्स डिपॉजिट की तरह कुछ क्रिप्टो मिलते हैं और पाई में ब्याज नहीं मिलता, पर लॉकअप सेटिंग या रेफरल के यूटिलिटी बोनस रिवॉर्ड्स मिलते हैं जिससे ज़्यादा पाई बनते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है सीबीडीसी का भाव यानी कीमत रुपये के बराबर ही है, न ज़्यादा न कम, ठीक डिजिटल मनी की तरह। पर क्रिप्टो कॉइन की कीमत में बहुत उछाल आता है या भारी गिरावट आती है, ऐसा अक्सर देखा गया है। पाई अभी तो किसी एक्सचेंज पर लिस्टेड नहीं हुआ है, पर ज़्यादातर पाई लॉक होने की वजह से वो दुर्लभ होगा, ऐसा अनुमान करते हुए लोगों की पोस्ट सोशल मीडिया पर देखी गई है। लास्ट है सीबीडीसी को सीरियलाइज्ड किया जाएगा, जिससे प्रत्येक रुपये का रिकॉर्ड रहेगा। क्रिप्टो और पाई में भी उसकी हिस्ट्री रहती है उसी तरह। कैश पेमेंट वाली ट्रेडिशनल पेमेंट सिस्टम में किसने पेमेंट किया आप उसको नहीं जानते। नकली नोट देकर भी अगर चला जाए तो आपको नुकसान हो सकता है, कहाँ उसको ढूँढने जाएँगे। और इसमें तो रुपये का ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड हमेशा रहेगा, जिसे नकली नोट की संभावना ही नहीं है। और भी दूसरे कारण है, नोट फटी हुई है या फिर छुट्टे पैसे दो, मेरे पास चेंज नहीं है, ऐसी परेशानी और झंझट से छुटकारा तो है ही। अंत में इतना कहना है कि कुछ लोगों को शायद लगता होगा कि अब पाई या क्रिप्टो नहीं चलेंगे, अब तो सरकारी डिजिटल करेंसी आ गई, पर अभी से ये मानने की शीघ्रता न करना ही उचित रहेगा। पहले ये तीनों के बारे में थोड़ा थोड़ा और जानें और ये तीनों संपत्ति को अपनी क्षमता के मुताबिक इकट्ठा करते रहें। क्या पता भविष्य में कौन सी चीज़ काम में आ जाए। देखिए, सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात के साथ साथ जमीन, मकान, प्लॉट हो या दुकान, कभी ना कभी काम में तो आते ही है, क्योंकि ये दिखाई देने वाली संपत्ति है। उसी तरह नई नई डिजिटल संपत्ति भी उभर रही है जो दिखाई नहीं देती बल्कि काम की बन सकती है। बदलती टेक्नोलॉजी की ये संपत्ति के बारे में ज्ञान प्राप्त करना ज़रूरी है। समय के साथ डिजिटल क्रांति में आगे बढ़ना ज़रूरी है। तो आगे बढ़ने के लिए नया नया जानते रहें और प्रसन्न रहें। MetamItra से जुड़े रहें। मेरा मित्र MetamItra. जय हिंद, जय भारत।